आजकल इतने सारे नए स्मार्टफोन्स लॉन्च होते हैं और ऑलमोस्ट हर दूसरा फ़ोन बढ़िया ही होता है। मतलब हम लोग यहाँ बैठ के नेट पिकिंग तो कर लेते हैं, लेकिन मुझे नहीं याद है कि लास्ट बुरा या एकदम घटिया स्मार्टफोन कब बना था। और ऐसे में किसी भी स्मार्टफोन ब्रांड के लिए स्टैंड आउट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बट I think iQOO ने इस वाले फ़ोन के साथ वो ही किया है, मतलब मज़ा आ गया। तो इस हफ्ते मैंने यूज़ किया iQOO Neo 7 Pro and the first thing that I have to say about this phone is कि OnePlus Nord 3 के प्राइस पर OnePlus 11R वाला मजा। अभी तक शायद आप लोग को ऑलरेडी पता ही होगा कि दो वेरिएंट्स के अंदर लॉन्च हुआ है, thirty five thousand, thirty eight thousand rupees pricing है और इस प्राइस के हिसाब से बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस है, जबरदस्त कैमराज है और complete value for money phone है ये। एक एक करके हर चीज के बारे में बात करेंगे। Let's start with the performance. Easily पचास हजार रुपए के अंदर इस वक्त ये सबसे ज्यादा पावरफुल फोन है। Snapdragon 8+ Gen 1 chip के साथ लॉन्च हुआ है। इसी चिप के साथ दो दूसरे फोन्स भी लॉन्च हुए हैं इस वक्त, OnePlus 11R, Nothing Phone 2। दोनों की प्राइसिंग इससे ज्यादा है, लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में ये उन दोनों ही फोन से आगे है। iQOO Neo 7 Pro का AnTuTu score 13 लाख से ऊपर है, जो कि नियर फ्लैगशिप लेवल है और OnePlus 11R से काफी ज्यादा है। Geekbench 6 स्कोर्स भी OnePlus 11R और iQOO Neo 7 Pro के मोर और लेस सेम है, which means कि CPU performance दोनों फोन्स की एक सी ही है। ये फोन दो वेरिएंट्स में लॉन्च हुआ है, दोनों में L P D D R five RAM है, U F S three point one storage है। Benchmark scores real world performance में भी रिफ्लेक्ट होते हैं। From gaming to everyday performance, iQOO Neo 7 Pro is good and fluid to use. Gaming performance test करने के लिए मैंने दो गेम्स खेले इस फोन के ऊपर, Call of Duty Mobile, Asphalt 9 Legends. Call of Duty Mobiles में जो हाई ग्राफिक्स सेटिंग्स है 90 एफ पी एस वाली, वो सपोर्टेड है और इवन Asphalt 9 60 एफ पी एस पर आराम से रन करता है। दोनों गेम्स के अंदर मुझे परफॉर्मेंस वाइज कोई इश्यू नहीं हुआ, बढ़िया एफ पी एस मिल रही थी और ना ही फोन स्लो हुआ ना ही ज़्यादा गर्म हुआ। इस फोन की इनफैक्ट सबसे बढ़िया बात है इसका थर्मल मैनेजमेंट। ज़्यादातर क्या होता है इस वाले प्राइस पॉइंट के ऊपर जो फोन्स आते हैं उनमें परफॉर्मेंस तो बहुत बढ़िया होती है, लेकिन वो गर्म भी होने शुरू हो जाते हैं। बट यहाँ पर I think iQOO ने एक बार फिर से काफ़ी अच्छा काम किया है। एक घंटा गेमिंग के बाद भी फोन बिल्कुल गर्म नहीं हुआ। इवन तो मैंने नोटिस किया कि सीपीयू टेम्परेचर 50 से 55 डिग्री तक जा रहा था, बट वो हीट मुझे फील नहीं हो रही थी। तो इसका एक रीज़न तो ऑब्वियसली ये है कि जो पूरा ऑप्टिमाइजेशन यहाँ पर iQOO ने किया उसकी वजह से तो हीट डिसिपेट हो रही है, वो आराम से काफ़ी अच्छे तरीके से निकल रही है। दूसरा जो यहाँ पर ये वीगन लेदर बैक यूज़ किया, I think इसका भी कहीं ना कहीं इनको फायदा हुआ है। और जब बैटरी की बात करूं तो भाई एक घंटा गेमिंग के बाद में भी सिर्फ 15% बैटरी इस फोन की ड्रेन हुई थी, विच इज़ वेरी गुड। वैसे बैटरी ड्रेन टेस्ट वीडियो जो है इस फोन की वो हमारे इंग्लिश वाले चैनल के ऊपर ऑलरेडी आ चुकी है। वहाँ पर iQOO Neo 7 Pro और OnePlus 11R का डिटेल बैटरी ड्रेन टेस्ट किया है, जहाँ पर डिस्प्ले टेस्ट, परफॉर्मेंस टेस्ट, सारे बेंचमार्क्स सब कुछ वहां पर रन करें, तो वो वाला वीडियो आप जाकर देख सकते हो। एनीवे पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, तो डे टू डे जो, अ, बैटरी बैकअप है वो काफ़ी सॉलिड है और साथ में 120 वॉट का चार्जर मिल रहा है बॉक्स के अंदर, मतलब और क्या चाहिए। ऑलराइट, सॉफ्टवेयर वाइज यहाँ पर फन टच ओएस 13 है जो कि एंड्रॉयड 13 के ऊपर मिल रहा है। हालांकि मुझे शुरू में लग रहा था यार फन टच ओएस क्या ना थोड़ा सा ब्लोटवेयर ज़्यादा जाता है, कई बार ऑप्टिमाइजेशन उतना बढ़िया नहीं होता, लेकिन ऑनेस्टली मज़ा तो आया है। कुछ इंप्रूवमेंट की गुंजाइश अभी भी है, बट ओवरऑल जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस था फ़ोन के ऊपर वो ठीक ठाक ही था। सबसे पहले यहाँ पर थोड़ा सा ब्लोटवेयर है, काफ़ी सारी अननेसेसरी ऐप्स हैं, हालांकि उन सारे उनमें से जो ज़्यादातर ऐप्स हैं उनको अनइंस्टॉल कर सकते हो, और even then I would say कि जो अननेसेसरी ऐप्स हैं वो भी दूसरे फ़ोन से कंपैरिजन में थोड़ी सी कमी है। और जो ज़्यादातर ऐप्स हैं वो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के लिए ऑप्टिमाइज्ड भी हैं। ना ही मुझे कोई यहाँ पर सॉफ्टवेयर बग्स देखने को मिले, और जो पर्सनलाइजेशन ऑप्शंस हैं, जितने भी कस्टमाइजेशंस हैं, उनको भी iQOO ने इम्प्रूव कर दिया है। एक प्रॉब्लम लेकिन यहाँ पर यह है कि इस फ़ोन के अंदर 2 साल का सॉफ्टवेयर अपडेट मिल रहा है सिर्फ, ये कम है। अगर मैं OnePlus 11R की बात करूँ, वहाँ पर 3 साल का सॉफ्टवेयर अपडेट मिलता है, नथिंग भी 3 साल का दे रहा है, बट सैमसंग तो कई फ़ोन में 4 साल का भी दे देता है। तो एट दिस प्राइस पॉइंट 2 साल थोड़ा सा अटपटा लगता है, बहुत मेजर कंसर्न नहीं होना चाहिए, बिकॉज अगेन मेरा लॉजिक वही है कि यार 2 साल के अपडेट से भी फ़ोन तीन साढ़े तीन साल आराम से चलता है, और उतने टाइम में ज़्यादातर लोग फ़ोन चेंज कर लेते हैं। बट इवन देन एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप लोग तक पहुंचनी चाहिए, तो पॉइंट आउट मैंने कर दिया। अभी तक तुम लोग सोच रहे हो कि आज इसने उल्टी बातें क्यों करी हैं, वो इसलिए है क्योंकि डिज़ाइन, डिस्प्ले, इन सब चीज़ों के बारे में मैं ऑलरेडी अपनी फर्स्ट इंप्रेशंस और अनबॉक्सिंग वाली वीडियो है उसमें काफ़ी बात कर चुका था। वहाँ पर जो मैंने परफॉर्मेंस है, बैटरी है, सॉफ्टवेयर है, इनके बारे में उतनी बात नहीं करी थी क्योंकि तब तक मैंने फ़ोन उतना टेस्ट नहीं किया था। बट एनीवे यस, जो डिज़ाइन है उस पर आ जाते हैं अब। और ये जो ऑरेंज कलर है, मैंने अपनी फर्स्ट इंप्रेशन वीडियो में कहा था कि मुझे थोड़ा शुरू में अटपटा लग रहा था, लेकिन अब धीरे धीरे यूज करते करते इट ग्रू ऑन मी और उतना अजीब अब नहीं लगता है। फोन का जो इन हैंड फील है वो बहुत प्यारा है, थोड़ा सा डिफरेंट भी है दिखने में। ये वीगन लेदर फिनिश जो है it feels really good, phone slippery नहीं है, फिंगरप्रिंट्स वाला प्रॉब्लम भी नहीं है, और फ्रंट में जो बेजल्स दिए हैं वो भी काफ़ी स्लिम है। और ओवरऑल जो फ़ोन है उसका वेट भी ज़्यादा नहीं है, वेट डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा है, फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी क्विक है, जो बटन्स का टैक्टाइल फीडबैक है वो बढ़िया है, और एक आईआर ब्लास्टर दे दिया है टॉप में। ये आईआर ब्लास्टर समाओ ना कहीं से तो रिवाइव हो गए हैं, OnePlus अपने फ़ोन्स में दे रहा है, iQOO दे रहा है, and it's good to see. So yes, overall जो डिज़ाइन है इस फ़ोन का वो मुझे बिल्कुल काफ़ी पसंद आया, कलर भी अच्छा लग रहा है, अब तो स्टैंड आउट भी करता है बाकी दूसरे फ़ोन से। iQOO Neo 7 Pro का जो डिस्प्ले है ये प्रॉबेबली इस फ़ोन का मेरा फेवरेट पार्ट है, और इसका एक रीज़न ये भी है क्योंकि iQOO के मैंने काफ़ी सारे फ़ोन्स अभी तक यूज़ करे हैं, उनसे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि परफॉर्मेंस में तो वो काफ़ी सॉलिड रहेंगे बिकॉज इनका ऑप्टिमाइजेशन जनरली बढ़िया रहता है, बट डिस्प्ले इतना इन्होंने बढ़िया बना दिया ये मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। इनफैक्ट जो हमने डिस्प्ले टेस्ट किया था उसमें ये क्लियरली दिख रहा था कि OnePlus 11R से बेटर डिस्प्ले है iQOO Neo 7 Pro का। Full HD plus AMOLED panel है, फ्लैट पैनल है, 6.78 इंच इसका साइज है, 10 बिट कलर्स है और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। आई थिंक इस सेगमेंट में one of the best and brightest panels है। वीडियो प्लेबैक के लिए एकदम अमेजिंग है। ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स, यूट्यूब दोनों पर एच डी आर टेन का सपोर्ट है। टच जो है वो काफ़ी रिस्पॉन्सिव है, प्रिसाइज है। और हमारा जो डिस्प्ले टेस्ट है fiiber वाला, उसमें भी हमने देखा कि जो कलर स्कीम है, जब मैं उसको डिफॉल्ट पे रख देता हूँ तब भी वाइब्रेंट और अच्छे कलर्स मिलते हैं iQOO Neo 7 Pro में। जैसे ये तोते वाली फोटो के अंदर आपको पता चलेगा कि जो रेड्स हैं वो कितने बढ़िया वाइब्रेंट और उनका कॉन्ट्रास्ट कितना अच्छे से मेंटेन करा है। इवन जो डिटेल्स और टेक्सचर्स हैं ये फ़ोन काफ़ी अच्छी तरीके से मेंटेन करता है। और जो एच डी आर इमेजरी है उसमें भी एक बैलेंस्ड आउटपुट मिलता है, वो हाईलाइट्स भी अच्छी दिखती हैं और जो शेडोज़ हैं, जो डार्क स्पॉट्स हैं, उनको भी इस फ़ोन ने दिखाने की कोशिश तो करी है। काफ़ी सारे मैंने नेटफ्लिक्स पर शोज़ देखे इस फ़ोन के ऊपर, यूट्यूब वीडियोस देखी और एक्सपीरियंस ओवरऑल अच्छा था। साथ में जो है ना यहाँ पर स्टीरियो स्पीकर का सेटअप भी दिया हुआ है। जो स्पीकर्स हैं वो लाउड है, रिच है, काफ़ी रिच ऑडियो आउटपुट है। एक बार मैं आपको पहले थोड़ा सा म्यूजिक सुना देता हूँ। म्यूजिक सिर्फ सुनते नहीं हो आप, आप पॉडकास्ट भी सुनोगे, आप वीडियोस भी देखोगे। तो जैसा मैं हर वीडियो के अंदर करता हूँ, सिर्फ यहाँ पर म्यूजिक का आउटपुट नहीं दे रहा हूँ बल्कि एक पॉडकास्ट का पार्ट भी सुना रहा हूँ।
बना हुआ है एकदम कि मतलब नदियां बह रही हैं।
A very serious matter, very serious matter, though we are laughing on it. But uh, Himachal में यार वो uh, क्या हाल है, इतना बुरा हाल है, रोड ढह।
सो यस, मैं ये नहीं कहूँगा कि यार ये बहुत एक्सट्रीमली लाउड स्पीकर्स हैं। ऑब्वियसली फोन्स में कुछ इससे बेटर स्पीकर्स भी आते हैं, एस सीरीज हो गई, सैमसंग की आईफोन्स हो गए, but even then for this price काफ़ी डेंस, काफ़ी रिच ऑडियो एक्सपीरियंस है। इस फोन में ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप दिया हुआ है। 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है जिसमें ओ I S support है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर भी दिया हुआ है। क्लियरली जो फोन का मेन कैमरा है that is the star of the show. मैंने जब अपना फर्स्ट इंप्रेशन किया था उसके अंदर ही बोला था कि कलर्स काफ़ी एक्यूरेट निकल के आए थे इस फोन से। मैं सरप्राइज भी हुआ था बिकॉज जनरली इस तरह के जो मिड रेंज फोन होते हैं थोड़ा सा कलर्स को बूस्ट करते हैं, और जितना मैंने और फोन यूज़ किया जो मेरा वो बिलीफ था और स्ट्रॉन्ग हुआ है, बिकॉज आप फोटोज़ के अंदर देख सकते हो कि जो मेन कैमरा से फोटोज़ आई हैं वो एकदम शार्प हैं, वेल डिटेल्ड हैं, उनके अंदर जो कलर्स हैं, कलर स्कीम है वो काफ़ी सही है। मतलब एग्जैक्टली नेचुरल नहीं बोलूंगा, लेकिन ऐसा भी नहीं कि ओवर बूस्ट कर दिया या ओवर सैचुरेट कर दिया है। और एक जो बढ़िया चीज़ देखने को लगी कि भाई मेन कैमरा और जो पोर्ट्रेट मोड है उसके अंदर एक कलर कंसिस्टेंसी मैंने देखी जो कि यूजुअली अगेन इस प्राइस पॉइंट पर मिसिंग होती है। जो मेन कैमरा से फोटो ली है और जो पोर्ट्रेट मोड में फोटो आई है उसके अंदर सिमिलर से फेशियल टोन्स हैं, सिमिलर से कलर्स हैं और पोर्ट्रेट शॉट्स इन जनरल जो है वो काफ़ी शार्प है और मुझे बुके है वो बढ़िया है। अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा के लिए सेम चीज़ नहीं बोल सकता, वहाँ पर थोड़ा सा जो है डिटेल्स गो मिसिंग, फोटोज़ उतनी शार्प भी नहीं है और जो कलर्स हैं वो भी थोड़े से बूस्टेड हैं। बट अदरवाइज जो इस फोन की परफॉर्मेंस है, कैमरा परफॉर्मेंस है, उससे मैं काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ। इवन जो एच डी आर परफॉर्मेंस है वो भी बढ़िया है और लो लाइट के अंदर भी फोटोज़ ठीक ठाक निकल के आती हैं। इवन जो फ्रंट कैमरा है उससे जो सेल्फीज हैं वो मुझे देखने में सही लगी।
4K 60 FPS video recording support करता है रेयर कैमरा से ये फ़ोन। आवाज़ भी जो है इसी के माइक्रोफोन से आ रही है, तो कलर्स का, ऑडियो क्वालिटी का, हर एक चीज़ का आइडिया लग जाएगा। आप चल के फ्रंट कैमरा टेस्ट करते हैं।
ये वाला वीडियो जो है मैं 1080p 30 FPS में रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस फ़ोन के फ्रंट कैमरा से। ऑडियो भी जो है मैं फ़ोन के माइक्रोफोन से ले रहा हूँ। पीछे काफ़ी डिस्टर्बेंस है, लंच टाइम ऑफिस में काफ़ी लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, हमारे गार्ड भैया भी लगे हुए हैं, तो उनकी आवाज़ भी शायद थोड़ी बहुत आ रही होगी, बट स्टिल आपको एक अच्छा आइडिया लग जाएगा इस फ़ोन के फ्रंट कैमरा क्वालिटी और इसके ऑडियो आउटपुट के बारे में। अब सारी बातें हो गई हैं, डिस्प्ले, परफॉर्मेंस, सॉफ्टवेयर सब कुछ मैंने बता ही दिया है। चलते हैं फाइनल वर्डिक्ट बताता हूँ आपको ये फ़ोन खरीदने लायक है या नहीं। जब मैंने OnePlus 11R यूज़ किया था तो मैंने कहा था कि भाई शायद इस साल 2023 में उस फ़ोन को इस प्राइस सेगमेंट के अंदर बीट करना नामुमकिन होने वाला है, मतलब मुश्किल भी नहीं। But I think we are in July, iQOO Neo 7 Pro ने वो कर दिया है। और सिर्फ प्राइसिंग और परफॉर्मेंस के मामले में नहीं, मतलब ऑलमोस्ट हर एक एस्पेक्ट में, be it the display, battery backup, जो डिज़ाइन है फ़ोन का, परफॉर्मेंस है, कैमरा है, हर एक चीज़ के अंदर ये फ़ोन एक काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस देता है। अगर मैं सिर्फ सॉफ्टवेयर और software support in terms of longevity छोड़ दूं, वहां पर शायद OnePlus 11R बेटर है। बाकी ऑलमोस्ट हर एक डिपार्टमेंट के अंदर iQOO Neo 7 Pro इस वक्त एक कमाल का प्रोपोजिशन है। ऑन टॉप ऑफ इट जो इसकी प्राइसिंग है, एज आई सेड, वो काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव है। अब मुझे नहीं पता कितने लोग ये फ़ोन खरीदेंगे, नहीं खरीदेंगे, बिकेगा नहीं बिकेगा, लेकिन एटलीस्ट जो मेरा एक्सपीरियंस इस फ़ोन के साथ रहा है, जो मेरी टेस्टिंग रही है, उसके अंदर मैं बोल सकता हूँ कि इस वक्त फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर ये शायद बेस्ट फ़ोन है। मैं इनफैक्ट थोड़ा सा आगे जाऊंगा, बोलूँगा forty five, forty six thousand तक भी आपको इससे बेटर फ़ोन शायद इस वक्त इंडिया के अंदर नहीं मिलेगा। और इसीलिए जो मेरी रेटिंग है for this phone is 8 out of 10। आप बताओ आपको कैसा लगा iQOO Neo 7 Pro, कैसा लगा हमारा उसका रिव्यू। और बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं इस हफ्ते चैनल पे। मोटो रेजर 40 का रिव्यू आ रहा है, नथिंग फोन 2 आ गया हमारे पास, उसको लेकर जो भी क्वेश्चंस है वो कमेंट से पूछ सकते हो, वो वाला रिव्यू भी आएगा। एंड स्टे ट्यून्ड एंड अपना जो भी प्यार है आप fiiber फैमिली को देते रहो।